नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क। मेरा नाम अनुराग गुप्ता है और आज हम बात कर रहे हैं अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की हुई इंटरनेशनल बेइज्जती पर। कश्मीर मुद्दे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डोनाल्ड ट्रंप से नहीं की थी मध्यस्थता की बात। आप बिल्कुल सही सुने हैं, मैंने जो कुछ भी अभी कहा एक बार फिर से सुन लें आप। कश्मीर मुद्दे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डोनाल्ड ट्रंप से नहीं की थी मध्यस्थता की बात। दरअसल सोमवार को white house के ओवल ऑफिस में राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान से अफगानिस्तान शांति प्रक्रिया सहित विभिन्न मुद्दों पर बातचीत की। इस दौरान ट्रंप ने दावा किया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनसे कश्मीर के मसले पर भारत और पाकिस्तान के बीच मध्यस्थता की पेशकश की थी। हालाँकि भारत सरकार ने तुरंत बाद ही ट्रंप के दावे को खारिज कर दिया। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा कि पाकिस्तान के साथ सभी मुद्दों पर केवल द्विपक्षीय रूप से चर्चा की जाती है। भारत ने कहा कि पाकिस्तान के साथ किसी भी बातचीत के लिए सीमा पार से आतंकवाद पर रोक जरूरी होगी। भारत और पाकिस्तान के बीच सभी मुद्दों के समाधान के लिए शिमला समझौता और लाहौर घोषणा पत्र का अनुपालन भी जरूरी है। ट्रंप को कश्मीर मुद्दे पर मध्यस्थता वाली बात नहीं बोलनी चाहिए थी। उनके द्वारा इस मुद्दे को उठाए जाने के बाद अब अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने भी इस मामले पर सफाई दी और कहा कि यह भारत और पाकिस्तान के बीच एक द्विपक्षीय मुद्दा है और अमेरिका दोनों देशों के बीच वार्ता का स्वागत करता है। साथ ही मंत्रालय ने कहा कि पाकिस्तान का आतंकवाद के खिलाफ निरंतर एवं स्थिर कार्रवाई करना भारत के साथ उसकी सफल बातचीत के लिए अहम है। भारत तो हमेशा से पाकिस्तान से बातचीत करना चाहता था, लेकिन आतंकवाद पर निर्णायक कार्रवाई के बाद, क्योंकि इतिहास में हमने पाया कि जब कभी भारत ने पहल की तो उसे हमेशा पीठ में छुरा ही मिला। ट्रंप के इस बचकाने दावे की वजह से दोनों सदनों में आज सुबह जमकर हंगामा भी हुआ और फिर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अपना आधिकारिक बयान दिया, अपना या कहें भारत सरकार का। एस जयशंकर ने साफ शब्दों में कहा कि कश्मीर भारत और पाकिस्तान के बीच एक द्विपक्षीय मुद्दा है। इस मामले को लेकर प्रधानमंत्री की तरफ से किसी भी तरह की मध्यस्थता की पेशकश नहीं की गई। हम सदन को पूरी तरह आश्वस्त करना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐसा कोई अनुरोध नहीं किया।
Yesterday evening, after the House had adjourned, we heard remarks by President Donald Trump in a meeting uh, with Prime Minister Imran Khan of Pakistan to the press that he is ready to mediate if requested by India and Pakistan on Kashmir issue. I would like to categorically assure the House that no such request has been made by the Prime Minister to the US. I repeat, I repeat, no such request was made by the Prime Minister to the US President. I would, sir, also reiterate That it has been India's consistent position that all outstanding issues with Pakistan are discussed only bilaterally. I would further underline that any engagement with Pakistan would require an end to cross-border terrorism. Sir, let me conclude by emphasizing that the Shimla Agreement and the Lahore Declaration provide the basis to resolve all issues between India and Pakistan bilaterally. I hope, in the view of my very specific and categorical responses, that there is no confusion in the mind of anybody.
इस मामले की दुनिया भर में अब चर्चा हो रही थी। उसी वक्त वाशिंगटन पोस्ट ने एक रिपोर्ट पेश की, जिसमें दावा किया गया कि राष्ट्रपति बनने के बाद से अब तक डोनाल्ड ट्रंप ने दस हज़ार सात सौ छियानवे बार झूठ बोला और अगर इसका औसत निकाला जाए तो रोजाना वह 12 बार तो झूठ बोल ही देते हैं। वॉशिंगटन पोस्ट के फैक्ट चेकर database का कहना है कि अगर अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप का कोई बयान संदिग्ध लगा तो उसकी हमने पड़ताल की, इसमें ज्यादातर जो बयान सामने आए वो झूठे पाए गए। तो ये थी आज की बड़ी खबर जिसको आप देख रहे थे Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हो तो हमारे पेज को लाइक करिए, ट्विटर इंस्टाग्राम में आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त यूट्यूब चैनल पर बने रहिए और देश दुनिया की तमाम खबरों का आनंद लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, कल होगी आपसे दोबारा मुलाकात, तब तक देखते रहिए Prabhasakshi डॉट कॉम। नमस्कार।